एक साथी हैं विजय कुमार काबी जी। विजय जी ओडिशा के केंद्रपाड़ा के रहने वाले हैं। केंद्रपाड़ा समुद्र के किनारे है, इसलिए इस जिले के कई गांव ऐसे हैं जिन पर समुद्र की ऊंची लहरों और साइक्लोन का खतरा रहता है। इससे कई बार बहुत नुकसान भी होता है। विजय जी ने महसूस किया कि अगर इस प्राकृतिक तबाही को कोई रोक सकता है तो वो प्रकृति ही रोक सकती है। फिर क्या था, विजय जी ने बड़ाकोट गांव से अपना मिशन शुरू किया। उन्होंने 12 साल, साथियों 12 साल मेहनत करके गांव के बाहर समुद्र की तरफ 25 एकड़ का मैंग्रोव जंगल खड़ा कर दिया। आज ये जंगल इस गांव की सुरक्षा कर रहा है। ऐसा ही काम ओडिशा के ही पारादीप जिले में एक इंजीनियर अमरेश सामंती जी ने किया है। अमरेश जी ने छोटे-छोटे जंगल लगाए हैं जिनसे आज कई गांवों का बचाव हो रहा है। साथियों, इस तरह के कामों में अगर हम समाज को साथ जोड़ लें तो बड़े परिणाम आते हैं। जैसे तमिलनाडु के कोयम्बटूर में बस कंडक्टर का काम करने वाले मरीमुथु योगनाथन जी हैं। योगनाथन जी अपनी बस के यात्रियों को टिकट देते हैं तो साथ में ही एक पौधा भी मुफ्त देते हैं। इस तरह योगनाथन जी न जाने कितने ही पेड़ लगवा चुके हैं। योगनाथन जी अपने वेतन का काफी हिस्सा इसी काम में खर्च करते आ रहे हैं। अब इसको सुनने के बाद ऐसा कौन नागरिक होगा जो मरीमुथु योगनाथन जी के काम की प्रशंसा न करे। मैं हृदय से उनके इस प्रयासों को बहुत बधाई देता हूं, उनके इस प्रेरक कार्य के लिए। मेरे प्यारे देशवासियों, वेस्ट से वेल्थ यानी कचरे से कंचन बनाने के बारे में हम सबने देखा भी है, सुना भी है और हम भी औरों को बताते रहते हैं। कुछ उसी प्रकार से वेस्ट को वैल्यू में बदलना का भी काम किया जा रहा है। ऐसा ही एक उदाहरण केरल के कोच्चि के सेंट टेरेसा कॉलेज का है। मुझे याद है कि 2017 में मैं इस कॉलेज के कैंपस में एक बुक रीडिंग पर आधारित कार्यक्रम में शामिल हुआ था। इस कॉलेज के स्टूडेंट्स रीयूजेबल टॉयज बना रहे हैं, वो भी बहुत ही क्रिएटिव तरीके से। ये स्टूडेंट्स पुराने कपड़ों, फेंके गए लकड़ी के टुकड़ों, बैग और बॉक्सेस का इस्तेमाल खिलौने बनाने में कर रहे हैं। कोई विद्यार्थी पजल बना रहा है तो कोई कार और ट्रेन बना रहा है। यहाँ इस बात का विशेष ध्यान दिया जाता है कि खिलौने सेफ होने के साथसाथ चाइल्ड फ्रेंडली भी हो। और इस पूरे प्रयास की एक अच्छी बात ये भी है कि ये खिलौने आंगनवाड़ी बच्चों को खेलने के लिए दिए जाते हैं। आज जब भारत खिलौनों की मैन्युफैक्चरिंग में काफी आगे बढ़ रहा है तो वास्ते से वैल्यू के ये अभियान, ये अभिनव प्रयोग बहुत मायना रखते हैं। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में एक प्रोफेसर श्रीनिवास पदकांडला जी हैं। वे बहुत ही रोचक कार्य कर रहे हैं। उन्होंने ऑटोमोबाइल मेटल स्क्रैप से स्कल्पचर्स बनाए हैं। उनके द्वारा बनाए गए ये विशाल स्कल्पचर्स सार्वजनिक पार्कों में लगाए गए हैं और लोग उन्हें बहुत उत्साह से देख रहे हैं। इलेक्ट्रॉनिक और ऑटोमोबाइल वास्ते की रिसाइक्लिंग का यह एक अभिनव प्रयोग है। मैं एक बार फिर कोची और विजयवाड़ा के इन प्रयासों की सराहना करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि और लोग भी ऐसे प्रयासों में आगे आएंगे। मेरे प्यारे देशवासियो, भारत के लोग दुनिया के किसी कोने में जाते हैं तो गर्व से कहते हैं कि वो भारतीय हैं। हम अपने योग, आयुर्वेद, दर्शन, न जाने क्या कुछ नहीं है हमारे पास जिसके लिए हम गर्व करते हैं, गर्व की बातें करते हैं। साथ ही अपनी स्थानीय भाषा, बोली, पहचान, पहनाव, खानपान, उसका भी गर्व करते हैं। हमें नया तो पाना है और वही तो जीवन होता है, लेकिन साथसाथ पुरातन गंवाना भी नहीं है। हमें बहुत परिश्रम के साथ अपने आसपास मौजूद अथाह सांस्कृतिक धरोहर का संवर्धन करना है, नई पीढ़ी तक पहुंचाना है। यही काम आज असम के रहने वाले सिकारी टिस्सौ बहुत ही लगन के साथ कर रहे हैं। कार्बी आंगलोंग जिले के सिकारी टिस्सौ जी पिछले 20 सालों से कार्बी भाषा का डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं। किसी जमाने में, किसी युग में कार्बी आदिवासी भाई बहनों की भाषा कार्बी आज मुख्य धारा से गायब हो रही है। श्रीमान सिकारी टिस्सौ जी ने तय किया था कि अपनी इस पहचान को वो बचाएंगे और आज उनके प्रयासों से कार्बी भाषा की काफी जानकारी डॉक्यूमेंटेड हो गई है। उन्हें अपने इन प्रयासों के लिए कई जगह प्रशंसा भी मिली है और अवार्ड भी मिले हैं। मन की बात के द्वारा श्रीमान सिकारी टिस्सौ जी को मैं तो बधाई देता ही हूँ, लेकिन देश के कई कोने में इस प्रकार से कई साधक होंगे जो एक काम लेकर के खपते रहते होंगे। मैं उन सबको भी बधाई देता हूँ। मेरे प्यारे देशवासियो, कोई भी नई शुरुआत यानी न्यू बिगिनिंग हमेशा बहुत खास होती हैं। न्यू बिगिनिंग्स का मतलब होता है न्यू पॉसिबिलिटीज, नए प्रयास और नए प्रयासों का अर्थ है नई ऊर्जा और नया जोश। यही कारण है कि अलग-अलग राज्यों और क्षेत्रों में एवं विविधता से भरी हमारी संस्कृति में किसी भी शुरुआत को उत्सव के तौर पर मनाने की परंपरा ही रही है और ये समय नई शुरुआत और नए उत्सवों के आगमन का है। होली भी तो बसंत को उत्सव के तौर पर ही मनाने की एक परंपरा है। जिस समय हम रंगों के साथ होली मना रहे होते हैं, उसी समय बसंत भी हमारे चारों ओर नए रंग बिखेर रहा होता है। इसी समय फूलों का खिलना शुरू होता है और प्रकृति जीवंत हो उठती है। देश के अलग-अलग क्षेत्रों में जल्द ही नया साल भी मनाया जाएगा। चाहे उगादी हो या पुथंडू, गुड़ी पड़वा हो या बिहू, नवरेह हो या पोइला या फिर बोईशाख हो या बैसाखी, पूरा देश उमंग, उत्साह और नई उम्मीदों के रंग में सराबोर दिखेगा। इसी समय केरल भी खूबसूरत त्योहार विशु मनाता है। इसके बाद जल्द ही चैत्र नवरात्रि का पावन अवसर भी आ जाएगा। चैत्र महीने के नौवें दिन हमारे यहाँ रामनवमी का पर्व होता है। इसे भगवान राम के जन्मोत्सव के साथ ही न्याय और पराक्रम के एक नए युग की शुरुआत के रूप में भी माना जाता है। इस दौरान चारों ओर धूमधाम के साथ ही भक्तिभाव से भरा माहौल होता है, जो लोगों को और करीब लाता है, उन्हें परिवार और समाज से जोड़ता है, आपसी संबंधों को मजबूत करता है। इन त्योहारों के अवसर पर मैं सभी देशवासियों को शुभकामनाएं देता हूं। साथियों, इस दौरान 4 अप्रैल को देश ईस्टर भी मनाएगा। जीसस क्राइस्ट के पुनर्जीवन के उत्सव के रूप में ईस्टर का त्योहार मनाया जाता है। प्रतीकात्मक रूप से कहें तो ईस्टर जीवन की नई शुरुआत से जुड़ा है। ईस्टर उम्मीदों के पुनर्जीवित होने का प्रतीक है। On this holy and auspicious occasion, I greet not only the Christian community in India, but also Christians globally.